नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरना धर्म कोड को लेकर Jharkhand में राजनीति शुरू। Jharkhand में फिर एक बार सरना धर्म कोड को लेकर राजनीति हलचल तेज हो गई है। इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखकर की है। वहीं मुख्यमंत्री के चिट्ठी लिखने के बाद अब कांग्रेस ने भी आदिवासी समुदाय के लिए जनगणना में सरना धर्म के लिए अलग कोड की मुख्यमंत्री की मांग का समर्थन करते हुए भाजपा पर राजनीतिक हमले तेज कर दिए हैं। ऐसे में अलग सरना धर्म कोड को लेकर अभी भारतीय जनता पार्टी के नेता दुविधा में दिखते हैं। बता दें, Jharkhand भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता अविनेश कुमार ने सरना धर्म कोड पर भाजपा के स्टैंड को लेकर पूछे सवाल पर इतना ही कहे हैं कि पार्टी अभी इस पर अध्ययन कर रही है। भाजपा नेता कहते हैं कि भ्रष्टाचार के मामले में फंसे Hemant सोरेन जानबूझकर नाजुक मुद्दे को उछाल रहे हैं। Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने के लिए प्रोजेक्ट रेल। सरकारी स्कूलों में क्वालिटी एजुकेशन की दिशा में Jharkhand सरकार ने एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिसके तहत स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को हर सप्ताह परीक्षा देनी होगी। Jharkhand सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा शुरू की गई योजना रेल प्रोजेक्ट के रूप में जानी जाती है। बता दें, इस योजना के तहत शनिवार को वर्ग एक से आठ तक के बच्चों को परीक्षा देनी होती है। Jharkhand शिक्षा परियोजना के द्वारा निर्धारित दो विषयों के डिजिटल प्रश्न पत्र जिला के माध्यम से स्कूल तक पहुंचाया जाता है। विद्यार्थियों को स्कूल के द्वारा उनके क्लास में प्रश्न पत्र ब्लैक बोर्ड पर लिख कर दिया जाता है, जिसके बाद वे इसका उत्तर लिख कर कॉपी जमा करते हैं। Jharkhand के 7,200 परिवारों को फ्री में मिलेगा डीटीएच सेटअप बॉक्स। Jharkhand के आदिवासी बहुल व नक्सल प्रभावित गुमला जिले में विकास की गति देने तथा सुदूरवर्ती ग्रामीण इलाके के लोगों को देश दुनिया से जोड़ने के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत प्रसार भारती की द ब्रॉडकास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और नेटवर्क डेवलपमेंट के तहत जिले के उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र के 7,200 परिवारों तक जल्द से जल्द डिश डीटीएच सेटअप बॉक्स निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए मंत्रालय ने बॉक्स लेने वाले अभ्यर्थियों का डाटा संग्रहण करने के लिए पोर्टल भी तैयार कर लिया है। रघुवर दास ने Cm Hemant को लिखा पत्र, एसटी को ही मिले सर्टिफिकेट। पूर्व सीएम रघुवर दास ने Cm Hemant सोरेन को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने मांग की है कि एसटी सर्टिफिकेट सिर्फ उन्हें ही जारी हो जो आदिवासी रीति रिवाज पर चलते हों। बता दें, Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने राज्य सरकार से मांग की है कि अनुसूचित जनजाति का सर्टिफिकेट सिर्फ उन लोगों को जारी किया जाए जो आदिवासी समाज का स्थापित रीति रिवाज, रूढ़ियों, परंपराओं, अनुष्ठान, वेशभूषा और उत्तराधिकार विरासत के नियमों का पालन करते हैं। रघुवर दास ने इस मांग पर Cm Hemant सोरेन को पत्र लिखा है। दास ने कहा है कि उन्नीस में केरल राज्य एवं अन्य बनाम चंद्रमोहनन मामले में केरल हाईकोर्ट ने स्पष्ट फैसला सुनाया था कि अनुसूचित जनजाति प्रमाण पत्र निर्गत करने का क्या क्या आधार होना चाहिए। चाईबासा में नक्सलियों ने किया आईडी ब्लास्ट, जवान राजेश शहीद। पश्चिमी सिंहभूम जिले में नक्सलियों ने आईडी विस्फोट किया है। इस दौरान दो जवान घायल हो गए हैं। दोनों को आनन फानन में इलाज के लिए Ranchi ले जाया गया। हालांकि इलाज के दौरान कोबरा दो सौ नौ बटालियन के कांस्टेबल राजेश कुमार उनतीस वर्षीय शहीद हो गए। शहीद राजेश मूल रूप से छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले के चहुरा थाना क्षेत्र के मदेली रावेली गांव के निवासी थे। घटना गुरुवार को टोटो थाना अंतर्गत तुम्बा हाका और सरजोम बोरू के रास्ते में आईडी ब्लास्ट के कारण हुआ है। Ranchi में पोस्टमार्टम के बाद शहीद जवान राजेश का शव पुलिस को सुपुर्द कर दिया गया। वहीं ब्लास्ट में घायल हुए इंस्पेक्टर भूपेंद्र कुमार 40 वर्षीय उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के छिलताकहर गांव के निवासी हैं। Jharkhand में डेंगू के उनचालीस नए मरीज मिले। Jharkhand में डेंगू के मरीजों की संख्या में रोज इजाफा हो रहा है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक गुरुवार को राज्य में डेंगू के उनचालीस नए मरीज मिले हैं। इनमें से 26 पूर्वी सिंहभूम, नौ साहेबगंज व चार धनबाद के हैं। इसी बीच गुरुवार को टीएमएच जमशेदपुर में डेंगू पीड़ित एक आठ साल के बच्चे की मौत भी हो गई। राज्य में अब तक चौदह सौ सैंतालीस डेंगू मरीजों की पुष्टि हुई है। इनमें 901 पूर्वी सिंहभूम के हैं। Ranchi में उनहत्तर मरीज मिल चुके हैं। बता दें, चिकित्सकों के अनुसार डेंगू से मिलने वाले सिर्फ 10 फीसदी मरीजों को ही प्लेटलेट की कमी हो रही है। जिसका प्लेटलेट कम हो रहा है उन्हें सिंगल डोनर प्लेटलेट की जरूरत पड़ रही है। आरडीपी से मरीजों को बहुत अधिक लाभ नहीं हो रहा है। निलंबित आईएएस छवि रंजन समेत 10 पर आरोप जल्द। Ranchi में सेना की जमीन समेत अन्य भूखंडों की फर्जी तरीके से खरीद बिक्री के मामले में Ranchi के पूर्व डीसीओ निलंबित आईएएस छवि रंजन समेत जेल में बंद 10 आरोपियों की मुश्किलें बढ़ने वाली है। इन पर जल्द ही आरोप गठन किया जाएगा। आरोपियों को ईडी की ओर से पुलिस पेपर दे दिया गया है। पुलिस पेपर मिलने के बाद अदालत ने मामले में आरोप गठन की तारीख निर्धारित कर दी है। अदालत ने इसके लिए तीन अक्टूबर की तारीख तय की है। उस दिन आरोप गठन के बिंदु पर सुनवाई होनी है। मामले की सुनवाई ईडी के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की अदालत में चल रही है। आरोप गठन होने के बाद मामले में ईडी की ओर से लगे आरोप को अदालत में साबित करने के लिए सबूत पेश किया जाएगा।
राज्य के हर प्लस टू स्कूल में 1160 विद्यार्थियों को किया जाएगा शिफ्ट। Jharkhand में इंटर कॉलेजों के प्लस टू स्कूलों में विलय के बाद हर स्कूल में 1160 छात्र छात्राओं को शिफ्टिंग होगी। राज्य के 317 इंटर कॉलेजों में तीन पॉइंट छः आठ हजार छात्र छात्राएँ नामांकित हैं। बता दें, हर संस्थान में औसतन 1160 विद्यार्थी नामांकित हैं, उसी आधार पर शिफ्टिंग होगी। पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा 1433 और dumka में 1407 छात्र छात्राएँ एक इंटर कॉलेज में पढ़ रहे हैं। वहीं लोहरदगा में सबसे कम 702 और लातेहार में 755 विद्यार्थी एक इंटर कॉलेज में नामांकित हैं। वहीं संस्थानों की बात करें तो सबसे ज़्यादा Ranchi में बयालीस, धनबाद में पैंतीस और बोकारो में तीस इंटर कॉलेज हैं। प्लस टू स्कूलों में विलय का विरोध, इंटर कॉलेजों में आए लटकेंगे ताले। Jharkhand के इंटर कॉलेजों के ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं का प्लस टू स्कूलों में शिफ्टिंग या विलय का वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने विरोध किया है। सरकार के इस निर्णय के खिलाफ शुक्रवार को राज्य के सभी इंटर कॉलेजों समेत वित्त रहित संस्थानों में शैक्षणिक हड़ताल रहेगी। साथ ही शिक्षा विभाग की ओर से इंटर कॉलेजों से मांगी गई जानकारी का बहिष्कार भी किया जाएगा। बता दें, Ranchi में गुरुवार को मोर्चा के डॉक्टर सुरेंद्र झा की अध्यक्षता में आयोजित आपात बैठक में 29 सितंबर को इंटर कॉलेज, हाई स्कूल, संस्कृत विद्यालय और मदरसा का ताला नहीं खोलने और पठन पाठन नहीं करने का निर्णय लिया गया है। पोक्सो कोर्ट में Jharkhand के 1100 केस लटके। उज्जैन में नाबालिग से हैवानियत की घटना के बीच देश भर में यौन उत्पीड़न के लंबित मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। देश भर में फास्ट ट्रैक विशेष अदालतों पोक्सो के तहत दर्ज यौन अपराध के एक लाख पचहत्तर हजार मामले लंबित हैं। बता दें, Jharkhand में भी इस तरह के करीब ग्यारह हजार मामले लंबित हैं। ऐसे मामलों की त्वरित सुनवाई के लिए केंद्र ने अक्टूबर 2019 में एफटीएससी गठित करने का फैसला किया था। विधि मंत्रालय के अनुसार देश भर में पोक्सो में दर्ज मामलों त्वरित निपटारे के लिए एक हज़ार तेईस फास्ट ट्रैक अदालतें गठित करने की योजना थी। चार वर्ष बाद सात सौ तिरसठ एफटीएससी काम कर रही है। इनमें से 412 पोक्सो सुनवाई के लिए हैं। पुलिसकर्मी के बेटे के सिर में लगी थी गोली, रिम्स के डॉक्टरों ने बचा ली जान। Jharkhand के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स के डॉक्टरों ने एक बार फिर सिर में गोली लगे एक तेईस साल के युवक मनीष कुमार की जान बचाकर संस्थान के प्रति लोगों का भरोसा बढ़ाया है। बता दें, सात घंटे के लंबे ऑपरेशन के बाद युवक फिलहाल वेंटिलेटर पर है। बताया जा रहा है कि ये युवक पुलिसकर्मी का पुत्र है, पंडरा का रहने वाला बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि युवक के सिर में गोली लगी थी। रात भर वह Ranchi के कटहल मोड़ के पास पड़ा रहा था और सुबह उसे रिम्स लाया गया था। इसके बाद उसके परिजन प्राइवेट हॉस्पिटल ले गए थे, लेकिन इलाज से इनकार करने के बाद वे फिर रिम्स पहुंचे और भर्ती कराया। रिम्स के डॉक्टरों ने लंबे ऑपरेशन के बाद युवक की जान बचा ली है।
केस उठाने की मांग को लेकर आदिवासी कुर्मी मंच का धरना। Jharkhand आदिवासी कुर्मी मंच के नेताओं ने गोमो में रेल रोकने पर हुए केस को हटाने की मांग को लेकर एक दिवसीय धरना दिया है। गुरुवार को रणधीर वर्मा चौक में धरना दिया गया। नेताओं ने कहा है कि 20 सितंबर को Jharkhand के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर रेल टेक्का डहर छेका कार्यक्रम शांतिपूर्ण एवं लोकतांत्रिक तरीके से चलाया जा रहा था। पुलिस एवं रेल पुलिस द्वारा आंदोलनकारियों पर मुकदमा दायर किया गया, जिसे हटाने की मांग हम सरकार से करते हैं। निमडी स्टेशन पर आंदोलनकारियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इस घटना की जांच होनी चाहिए कि किस परिस्थितियों में वहां निहत्थे लोगों पर पुलिस ने लाठी चलाई। कुर्मी नेताओं ने 26 सितंबर को मुख्य सचिव से भी मिलकर मुकदमा वापस लेने की मांग की है। लोहरदगा में मिलाद उन नबी को लेकर निर्देश, डीजे बजाने की इजाज़त नहीं। पुलिस अधीक्षक हारिस बिन जमा की अध्यक्षता में मिलाद उन नबी त्यौहार को लेकर जिला स्तरीय शांति समिति की बैठक समाहरणालय स्थित सभागार में हुई। इस बैठक में प्रखंड के विभिन्न गांवों में कर्मा मेला, जितिया व्रत उपरांत लगने वाले मेले को लेकर भी चर्चा की गई और दिशा निर्देश दिए गए। पुलिस अधीक्षक ने निर्देश दिया है कि मिलाद उन नबी त्यौहार पर जो भी जुलूस निकाला जाए वह निर्धारित रूट पर ही निकाला जाए। रूट कभी भी डाइवर्ट कर दूसरे रूट से नहीं जाना चाहिए। तय समय के अंदर ही जुलूस समाप्त करें। सभी थाना प्रभारी अपने अपने थाने में डीजे संचालकों की एक बैठक बुलाकर उनसे शपथ पत्र लेंगे कि वे किसी भी जुलूस के लिए अपना डीजे उपलब्ध नहीं कराएंगे। पाकुड़ के हॉस्टल में जहरीला खाना से 100 से अधिक बच्चे बीमार। Jharkhand के पाकुड़ जिले से एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल पाकुड़ जिले के पाकुड़िया प्रखंड के एक निजी स्कूल के हॉस्टल में रहने वाले बच्चों ने रोज की तरह खाना खाया था, जिसके बाद अचानक 100 से अधिक बच्चे बीमार हो गए। आनन फानन में सभी बच्चों को इलाज के लिए पाकुड़िया सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र और पश्चिम बंगाल के रामपुर हॉट में भर्ती कराया गया। हालांकि सभी बच्चे खतरे से बाहर हैं। बताया जा रहा है कि पाकुड़ के पाकुड़िया प्रखंड स्थित झरिया गांव में संचालित सिद्धो कान्हू मुर्मू आवासीय इंग्लिश स्कूल के करीब 100 बच्चे बुधवार की रात को बीमार पड़ गए। Ranchi में शुक्रवार से वित्त रहित शिक्षक की हड़ताल। Jharkhand में अनुदान राशि को बढ़ाकर चौगुना करने तथा वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त करने की मांग को लेकर आंदोलनरत वित्त रहित शिक्षाकर्मी शुक्रवार को शैक्षणिक हड़ताल रहेगी। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के कारण वित्त रहित इंटर कॉलेजों, स्कूलों और मदरसों में पठन पाठन ठप रहेगा। 30 सितंबर एवं 1 अक्टूबर को पूरे राज्य के वित्त रहित शिक्षक कर्मी अपने अपने क्षेत्र के विधायकों के आवास का भी घेराव कर अधिग्रहण या घाटा अनुदान देने की मांग पत्र लिखवाएंगे। वित्त रहित शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने 2 अक्टूबर को राजभवन के समक्ष महाधरना का भी निर्णय लिया है। धन्यवाद।